नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आपके भी मोटर में इस तरह का यदि समस्या हो तो आप मोटर को कैसे ठीक कर पाएंगे, कैसे चेक करेंगे। तो ये जो मोटर है, कुछ समय चलने के बाद में क्या होता है कि ऑटोमेटिक ऑटो कट हो जाता है, यानी कि मोटर बंद हो जाता है। तो सबसे पहले पीछे का ढक्कन खोलकर और पंखी को घुमाकर देख लेंगे कि मोटर जाम चल रहा है कि नहीं। मोटर बिल्कुल फ्री चलना चाहिए। उसके बाद में यहाँ जो कैपेसिटर लगा हुआ है, तो जितने नंबर का कंपनी कैपेसिटर इसमें देता है, तो कैपेसिटर को भी चेक कर लेना है। कैपेसिटर भी ख़राब होने की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो कैपेसिटर का जो वैल्यू है देख लेंगे, इसमें 45 एम एफ डी का लगा हुआ है। तो यहाँ 40 का या 50 का आप चेंज करके देख सकते हैं। यहाँ पर आप वायरिंग वगैरह देख लेंगे अच्छी तरह से, और पीछे का जो पंखी है पंखी को घुमाकर देख लेंगे, फिर ही घूमना चाहिए। उसके बाद में कॉयल देखना है कि कॉयल जो है, कॉयल भी हीट होने की वजह से, कॉयल जलने के भी वजह से ऐसा प्रॉब्लम होता है। कॉयल जब गर्म जल जाता है, हीट हो जाता है, तो इसमें जो थर्मल स्विच लगा होता है, तो थर्म ज़्यादा मोटर गर्म होने की वजह से थर्मल जो स्विच है तो ऑटो कट हो जाता है, सप्लाई जो है रोक देता है। मोटर का जो सप्लाई है ऑटो कट कर देता है, कट जाता है। तो यहाँ पर मोटर का जो कॉयल है, इसमें कॉयल बिल्कुल सही है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें थर्मल स्विच जो है, जो ऑटो कट स्विच जो इसमें लगा हुआ है, सही है कि नहीं है। तो करीब करीब हर मोटर में भी ऑटो कट स्विच डाल कर आता है, तो इसमें भी ऑटो कट स्विच होगा। तो चलिए यहाँ कुछ धागा इस है तो धागे को हम काट कर देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये यही है थर्मल स्विच, जो कि मोटर में, हर मोटर में ये लगता है। तो यहाँ पर जो है इसका वायर भ्रष्ट हुआ है, जला हुआ है। तो देख रहे हैं यहाँ से एक वायर जो है ओपन है और केवल एक वायर ज्वाइंट है। तो दोस्तों हो सकता है कि यहीं से प्रॉब्लम हो मोटर में। ऐसे में तो मोटर का जो कॉयल है बिल्कुल सही दिख रहा है। जो भी प्रॉब्लम हमको दिख रहा है यहाँ से थर्मल स्विच ले ही प्रॉब्लम है, जो कि ऑटो स्विच जो है यहीं से प्रॉब्लम है। तो चलिए धागे को अच्छी तरह से काट कर हटाकर और वायर को फ्रेश कर लेते हैं। आपके पास यदि थर्मल स्विच है तो यहाँ पर थर्मल स्विच लगा देंगे।
तो ज़्यादा महंगा नहीं आता है, सौ रुपया के आसपास में थर्मल स्विच कहीं पर भी मिल जाएगा। तो यदि आपके पास थर्मल स्विच नहीं है तो यहाँ वायर को अच्छी तरह से प्रेस करके साफ़ करके और वायर को डायरेक्ट कर लेंगे, दोनों वायर को डायरेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ डायरेक्ट करने के लिए करना क्या होगा कि वायर को अच्छी तरह से जो इस पर पॉलिश वगैरह जो वायर पर लगा हुआ है, पॉलिश को अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे इस तरह से। और दोनों वायर का जो थर्मल स्विच में दो पॉइंट है तो दोनों पॉइंट को क्या करेंगे, वापस में इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, अच्छी तरह से ज्वाइंट कर देंगे। ज्वाइंट करने के बाद में स्लीविंग इस तरह से नहीं लगाना है। स्लीविंग लगाने के लिए सबसे पहले हमको करना क्या होगा कि इस पर सोल्डिंग कर लेंगे अच्छी तरह से। दोनों वायर को आपस में ज्वाइंट करके अच्छी तरह से सोल्डिंग आयरन से शोल्डर कर लेंगे, इस पर रंगा चढ़ा लेंगे। यहाँ पर चलिए रंगा को चढ़ा लिए। रंगा चढ़ाने के बाद में इसमें पहले एक छोटा सा स्लिप का टुकड़ा लगाएंगे, उसके बाद में बड़ा सा स्लीपिंग इसमें लगा देंगे। चलिए हो गया। और इस तरह से रख लेंगे। यदि आपके पास थर्मल स्विच है, इस तरह का थर्मल स्विच आता है तो आप थर्मल स्विच लगा लेंगे। और स्लीविंग लगाने के बाद में नीचे में सात नंबर का पेपर का टुकड़ा अवश्य लगाएंगे, ताकि यहाँ जो जोड़ है, जहाँ ज्वाइंट रहता है वहाँ ज़्यादा हीट होता है। स्लीविंग लगाने के बाद में हम इस पर धागे वगैरह से बांध कर अच्छी तरह से बार्निश वगैरह डाल देंगे। अब ये जो प्रॉब्लम पहले था वो प्रॉब्लम ठीक हो जाना चाहिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो आप मेरे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी सवाल पूछना हो तो कमेंट में जाकर ज़रूर पूछिएगा।